दोस्तों, मैं Vikas Kohli आज दिन की दूसरी वीडियो लेके आया हूँ, वो है semifinal two post match analysis लेके आया हूँ। आज था एटीपी नंबर टू रैंक है जिनका वर्सेस एटीपी रैंक नंबर फोर है। एटीपी रैंक टू था Daniil Medvedev, जो हाल ही में ही grand slam विनर बने हैं आफ्टर डिफीटिंग नोवाक जोकोविच। और दूसरी ओर है Stefanos Tsitsipas, जो grand slam फाइनलिस्ट बने थे अभी, बट वो हार गए थे नोवाक जोकोविच से इन फ्रेंच ओपन 2021। तो इस बार मैच होने वाला था तगड़ा, बहुत खतरनाक मैच होने वाला था और ये रीमैच था australian open 2021 का सेमीफाइनल, क्योंकि 2021 में भी Daniil Medvedev और Stefanos Tsitsipas ही पहुंचे थे। तो मैं बात करने वाला हूं Stefanos Tsitsipas और Daniil Medvedev के Post Match Analysis पर। दोस्तों, वीडियो में बढ़ने से पहले जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर जाकर नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर लो, ताकि दोस्तों सारी अपडेट स्पोर्ट्स से रिगार्डिंग मिलते रहे। मैंने australian open की प्लेलिस्ट भी बना दी है, जिन्हें कोई भी australian open के Post Match Analysis देखने हैं, और मैंने ये सेमीफाइनल के प्री मैच एनालिसिस भी बनाए थे, वो देख सकते हैं वीडियो में, प्लेलिस्ट में जाके सारी वीडियोस मिल जाएंगी। दोस्तों अब बढ़ते हैं Post Match Analysis पे। जैसा था बहुत बढ़िया प्रदर्शन हुआ दोनों से, बट Daniil Medvedev काफ़ी भारी हो गए लास्ट दो सेट पे, वही यार डिस्कस करेंगे। जो पहला सेट था, पहला सेट तो ज़बरदस्त रहा, ना Stefanos Tsitsipas सर्व तोड़ पाए, ना दूसरी ओर Daniil Medvedev सर्व तोड़ पाए। One one game, two two game, three three game, four four game, five five game, six six game रहा। उसके बाद जब टाई ब्रेक आया, टाई ब्रेक में Stefanos Tsitsipas ने पहली मिनी ब्रेक भी हासिल की, बट Daniil Medvedev ने उसे भी कवर किया और एक मिनी ब्रेक Daniil Medvedev ने पहले मिनी ब्रेक को डिस, डिसमिस किया जो Stefanos Tsitsipas ने ली थी। उसके बाद एक मिनी ब्रेक उन्होंने ली और सेट पॉइंट आया जब Stefanos Tsitsipas की सर्व पे उसे भी लिया। देखा जाए दो बार सर्व देखा जाए दो बार सर्व तोड़ दी, बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया लास्ट में। और एक पहले भी छूटी थी उसको देखा जाए तो तीन बार सर्व तोड़ दी थी, तीन सर्व पॉइंट जीते थे उन्होंने टाई ब्रेकर में। प्रदर्शन बढ़िया किया Daniil Medvedev ने, Stefanos Tsitsipas ने भी बढ़िया किया, बट टाई ब्रेकर में नहीं इतना बढ़िया कर पाए, तो टाई ब्रेकर जीत गए Stefanos Tsitsipas नहीं जीते, Daniil Medvedev जीत गए सात पाँच से और पहला सेट जीते Daniil Medvedev सात छः से और टाई ब्रेकर का स्कोर रहा सात पाँच। Stefanos Tsitsipas चाहेंगे कि ये वाला सेट जीते और वैसा ही हुआ कि मैच एकदम बढ़िया बना रहा। Stefanos Tsitsipas ने बढ़िया प्रदर्शन किया, आते ही सर्विस ब्रेक कर दी। अब लग रहा था कि Stefanos Tsitsipas आसानी से जीत जाएंगे, बट ऐसा नहीं हुआ। जब वन गेम हुआ, टू गेम हुआ, वन लव हुआ, टू लव हुआ, उसके बाद स्टेफ मेडवेडेव धीरे धीरे फॉर्म में आते रहे। जब टू थ्री था, देखा जाए मेडवेडेव के लिए टू थ्री था, उन्होंने सर्व Stefanos Tsitsipas की ब्रेक कर दी, थ्री थ्री हो गया, फोर फोर हुआ, फाइव फोर हुआ। अब लग रहा था कि ये भी टाई ब्रेकर तक जाएगा, बट Stefanos Tsitsipas ने इस बार Daniil Medvedev की सर्व तोड़ दी और सेकंड सेट जीता छः चार से। काफ़ी खुश नजर आ रहे थे। दूसरी ओर Daniil Medvedev काफ़ी फ्यूरियस हो गए, उन्होंने एम्पायर से बोला भी you know the rules कि कोचिंग दे रहे हैं उनके फादर, एक, एक दो बार पहले भी ऐसे विवाद हुआ हुआ है। तो australian open ने इस बार ग्रीक एम्पायर भी रखा था near by the player box office. तो अब क्या पता कि सही में हुआ था नहीं हुआ था, बट Daniil Medvedev को ऐसा नहीं बोलने पाया था। बाद में उन्होंने अपॉलोजी भी की थी, तो इसको अभी छोड़ते हैं। तीसरे सेट पे बढ़ते हैं। तीसरे सेट पे लग रहा था आते भी उनकी इस बार भी सर्व फर्स्ट डे में टूट जाएगी, बट Daniil Medvedev ने थोड़ा हौसला और ज़्यादा किया, क्योंकि गुस्से में होता है कि मैं कभी कभी बंदा अच्छा नहीं खेलता, बट Daniil Medvedev ने शुरू में ऐसा लग रहा था थोड़े बहुत पॉइंट्स, बट धीरे धीरे वो परफॉर्मेंस पिक करने लग पड़े और उन्होंने प्रदर्शन बढ़िया किया। One one game, two two game, three three game, four four game. उसके बाद Daniil Medvedev ने सर्व भी तोड़ी Stefanos Tsitsipas से और सेट भी जीता। थर्ड सेट जैसे ही थर्ड सेट जीत दिया। अब Daniil Medvedev एट सेट दूर से लगातार सेकंड grand slam फिनाले में और लगातार australian open के सेकंड फिनाले में, क्योंकि 2021 के australian open में फिनाले में पहुंचे थे Daniil Medvedev जब वो नोवाक जोकोविच से आ रहे थे, और 2021 के जो लास्ट grand slam फिनाले हुआ था, जो प्रीवियस फिनाले था, उसमें भी पहुंचे थे, जिसमें उन्होंने नोवाक जोकोविच को हराया था यूएस ओपन में। तो देखा जाए काफ़ी बढ़िया मैच हुआ था वो वाला भी। तो ऐसा ही प्रदर्शन उन्होंने किया Daniil Medvedev ने थर्ड सेट जीत के। जैसे ही वो थर्ड सेट जीते और ज़्यादा कॉन्फिडेंस बूस्ट अप हो गया, उन्होंने और ज़्यादा प्रदर्शन अच्छा किया। Stefanos Tsitsipas से उन्होंने दो बार सर्व तोड़ी फोर्थ सेट में और फोर्थ सेट जीता छः से, इतना बढ़िया प्रदर्शन किया। ये भी मैच 2.5 ओवर्स के अंदर अंदर फिनिश हो गया और जब मैच फिनिश हो गया Daniil Medvedev दूसरे बार फाइनल में पहुंच गए australian open में। अब वो चाहेंगे कि इस बार तो जीते Daniil Medvedev. अब उनका जो मैच होगा वो वन ऑफ द गोट से होगा, one of the best player से होगा, जो बिग थ्री के गाय हैं वो है राफा नदाल, स्पेन के प्लेयर हैं, एटीपी रैंकिंग सिक्स चल रही है। Daniil Medvedev नंबर टू पे हैं, Daniil Medvedev contention for ATP ranking number one है। अगर वो ये जीत जाते हैं तो एटीपी रैंकिंग जोकोविच को वो पीछे कर देंगे और एटीपी रैंकिंग नंबर वन पे आ जाएंगे। बट ये जो रैंकिंग है वो आफ्टर ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी चेंज होगी, क्योंकि जो पिछली बार grand slam का australian open फाइनल हुआ था वो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को हुआ था, ड्यू टू कोविड नाइन्टीन थोड़ा शिफ्ट हो गया था फाइनल, इसलिए तो रैंकिंग चेंज बाद में हो रही है। बट ये अभी रैंकिंग उनको अभी सोचना ही चाहिए, अभी उनको एक एक सेट एक एक गेम की ओर नजरिया देखेंगे। दूसरी ओर दोस्तों देखा जाए राफा नदाल भी फेवरेट है, Daniil Medvedev भी फेवरेट है। जैसे मैंने पिछले मैच में बोला था कि थोड़ा पिछली वीडियो में आपको बताया था और कि थोड़े से ज़्यादा Medvedev फेवरेट है, बट गोट प्लेयर को ऐसे डिमिनिश करना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि गोट प्लेयर कभी भी कम बैक कर सकते हैं। अभी वो देखिए छः महीने की इंजरी थी, वॉशिंगटन ओपन में खेला था, फिर भी उन्होंने बढ़िया प्रदर्शन किया, तो कुछ भी हो सकता है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। Daniil Medvedev चाहेंगे सेकंड grand slam जीतना और दूसरी ओर राफा नदाल चाहेंगे कि वो ट्वेंटी फर्स्ट मेजर जीते, second grand slam Australian Open जीते, तो डबल करियर grand slam हो जाएगा उनका। ट्वेंटी फर्स्ट grand slam जीतने वाले पहले प्लेयर बन जाएंगे, सरपास कर देंगे रॉजर फेडरर को, नोवाक जोकोविच। तो Daniil Medvedev से पूछा भी था कि अगर आपको और कोई प्लेयर चाहिए तो फैन प्लेयर चाहिए क्योंकि ले सकते हैं, क्योंकि आपके जो प्लेयर बॉट्स हैं काफ़ी काफ़ी एम्प्टी है। तो Daniil Medvedev ने बोला था कि उनकी वाइफ नहीं आ पाए तो उनके वो टेस्ट कर देते हैं, और जो मेरे करीबी हैं वो अभी इतने ही हैं, बट मैं फ़ैन से वो चाहता हूँ। जब जिम ने उनसे इंटरव्यू ने पूछा था कि आप कल किसे सपोर्ट करें फाइनल में, तो उन्होंने बोला था कि कल मैच कितने बजे है, तो उन्होंने बोला एट फिफ्टीन पे मैच है, सेवन थर्टी पे मैच है। उन्होंने बोला तो तब मैं शायद एट फिफ्टीन पे डिनर करता हूँ। तो जिम ने उन्हें मजाक में बोला था कि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको क्राउड आपको दूँ, बट आप फिर भी कोशिश कर रहे हो। तो फिर मेडवेडेव ने बोला कि मैं नहीं फ़ोन में देखूंगा match Australian Open women singles का भी, क्योंकि कल है एशली बार्टी का मैच है कॉलिंस के साथ, वो भी बढ़िया हो सकता है। Ashleigh Barty first time final में पहुंची है। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को कमेंट करना और ढेर सारा प्यार देते रहना दोस्तों। और मैं आऊँगा कल भी प्री मैच एनालिसिस पे। अभी के लिए धन्यवाद।